Welcome to Maths Institute. This is the video for student of class 10. In this video we are going to solve some relations between cubic polynomial, relation between zeros and coefficient of cubic polynomial. Clear? देखिए इसमें हम लोग क्या सीखने जा रहे हैं, रिलेशन देखेंगे किसके किसके बीच में, जीरोज और कोफिशिएंट के बीच में, किस पॉलिनोमियल के बीच में, क्यूबिक वाले में। क्वाड्रेटिक हमने देख लिया है, इस वीडियो में हम लोग cubic polynomial के रिलेशन को देखेंगे। देखिए ये क्या लिखा हुआ है, P x is equal to A x cube plus B x square plus C x plus D. ये हमारा स्टैंडर्ड फॉर्म में क्यूबिक इक्वेशन लिखा हुआ है। समझ में आ रहा है आपको, ठीक है ना। अब देखिए इसमें क्या है, इसके डिग्री कितनी है, तीन है, तो यानी इसके तीन जीरोज होंगे। तो हमने मान रखा है पहले से, if alpha beta and gamma are the zeros of polynomial P x equal to A x cube plus B x square plus C x plus D, then relation between its zeros are alpha plus beta plus gamma, means sum of zeros. ये देखिए क्या है, alpha beta gamma sum of zeros equal to minus b by a. इसको आप ऐसे लिख सकते हैं, याद रखिएगा, इक्वल टू क्या है ये, minus as it is b, b किसका कोफिशिएंट है, चेक करिए, एक्स स्क्वायर का। तो इसको अगर आप लैंग्वेज में लिखेंगे तो इस तरीके से लिखेंगे, minus coefficient of coefficient of x square upon a किसका कोफिशिएंट है, एक्स क्यूब का, तो इसको लिखेंगे coefficient of x cube, coefficient of x cube, ठीक है ना। सी क्या है, सी है कोफिशिएंट ऑफ एक्स, चेक करिए, ये यहाँ पे लिखेंगे coefficient of x upon a क्या है, ए तो वही है coefficient of x cube, coefficient of x cube. फिर यहाँ चेक करिए माइनस, देखिए थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं, दिखता रहा आपको, माइनस डी क्या है, डी आप देखिए कांस्टेंट टर्म है, तो लिखेंगे कांस्टेंट टर्म क्या है, कांस्टेंट टर्म अपॉन ए क्या है, coefficient of coefficient of x cube. समझ में आया? यानी आप डायरेक्ट इसको alpha plus beta plus gamma equal to minus b by a, alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha बराबर c by a, alpha into beta into gamma बराबर माइनस डी बाई ए याद रखेंगे, और इसको लैंग्वेज में भी याद रखेंगे, कभी कभी आपसे ये भी पूछ लिया जाता है। क्लियर है ना। इसको आप क्या बोलते हैं, सम ऑफ जीरो, याद रखिएगा सम ऑफ जीरोज। इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे sum of product of its zeros taken two at a time. मतलब ये भी सम ही बता रहा है जीरोस का, लेकिन कैसे जीरोस हैं, दो दो के प्रोडक्ट में है, दो दो का प्रोडक्ट करना है उसके बाद सम करना है, और ये केवल सम ऑफ जीरोस लिखा है, ये क्या प्रोडक्ट ऑफ जीरोस है, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलिए देखिए, यानी अगर हमको जीरोस दिया रहेगा तो ये रिलेशन करना है, जीरोस दिया रहेगा तो, ठीक है, जीरोस दिया रहेगा, आपसे पूछेगा रिलेशन बताइए, तो आपको ये तीनों याद रखना होगा। और नीचे देखिए दूसरा क्या लिख रखा है मैंने, दूसरा आपका देखिए a cubic polynomial whose zeros are alpha beta and gamma is given by p x equal to x cube minus alpha plus beta plus gamma x square plus alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha x minus alpha beta gamma. यहाँ देखिए क्या है, याद करिएगा इसका क्रम याद रखने का क्या ट्रिक है। सबसे पहले प्लस है, फिर माइनस है, फिर प्लस है, फिर माइनस है। इसका मतलब प्लस माइनस प्लस माइनस, आपको क्रम याद हो जाना चाहिए। एक्स क्यूब, फिर एक्स स्क्वायर, फिर एक्स, फिर एक्स है ही नहीं, यानी एक्स के डिसेंडिंग ऑर्डर में। इससे क्या करना है, जब हमको तीनों जीरोज दिए होंगे बुक में, तीनों जीरोज अल्फा बीटा गामा तीनों जीरोज दिया होगा, तो हम बस इसमें रख देंगे, आपका cubic polynomial बन जाएगा। क्लियर है ना? या तो कि तीनों अलग अलग दिए होंगे अल्फा बीटा गामा, या तो ऐसा भी दे सकता है sum of zeros, sum of product of its zeros and product of zeros, इस तरीके से भी बोल सकता है। तो चलिए हम क्वेश्चन लगाते हैं, क्लियर हो जाएगा। नीचे देखिए हमने क्वेश्चन एक लिख रखा है, क्या क्वेश्चन पढ़िए, find a cubic polynomial with the sum of its zeros. क्या दिया गया, sum of its zeros and मतलब comma sum of the product of its zeros taken two at a time. अभी मैंने बताया था ना, ये taken two at a time वाला कौन सा प्रोडक्ट है, ये है alpha beta beta gamma gamma alpha, ये दिया है। And product of zeros means alpha beta gamma दिया गया है। क्या है तीनों, are as follows, under root sorry two, two क्या है, सम ऑफ जीरोज है, माइनस सेवन क्या है, sum of product of its zeros है, और माइनस फोर्टीन क्या है, ओनली प्रोडक्ट ऑफ जीरोज है। तो अब आपको सॉल्व करना है कि वो हमारा पॉलिनोमियल क्या होगा, यानी हमें पॉलिनोमियल बनाना है, यानी बस इसमें रख लेना है, बस इसमें सो सिंपल इसमें रख देना है, ठीक है ना। देखिए यहाँ हमको गिवन में क्या है, गिवन that हो गया है sum of zeros means alpha plus beta plus gamma, क्या दिया गया है, टू दिया गया, ये सम ऑफ जीरो, सबसे पहले सम ऑफ जीरो तो सबसे पहले वाला। फिर क्या लिखा है, alpha beta beta gamma gamma alpha क्या दिया गया है, माइनस सेवन दिया गया, ये है, यानी ये क्या है, sum of product of its zeros taken two at a time, यानी दो दो का प्रोडक्ट करके फिर सम करना है, तब ये आ गया। उसके बाद क्या है, alpha into beta into gamma, ये क्या है, ये है माइनस फोर्टीन, यानी प्रोडक्ट ऑफ जीरोज ये दिया गया है। तो हमें वो cubic polynomial बताना है, तो क्या करना है, बस ऊपर ये फार्मूला लिख रखा है, ये देख रहे हैं आप, इसी में बस रख लीजिए, आंसर हो जाएगा। इसका मतलब लिखेंगे so required polynomial, required polynomial, required polynomial नीचे लिख दीजिए, required polynomial p x is equal to, p x equal to formula आप लिखेगा एक्स क्यूब माइनस, देखिए प्लस फिर minus alpha plus beta plus gamma बाहर एक्स स्क्वायर, फिर plus alpha beta बीटा गामा, फिर gamma alpha bar x minus alpha beta gamma. आप वैल्यू रख दीजिए, आंसर हो जाएगा x cube minus alpha plus beta plus gamma कितना है चेक करिए, ऊपर टू दिया था, ये टू हो गया, बाहर ये एक्स स्क्वायर हो गया, plus alpha beta beta gamma plus gamma alpha ये जो दिया गया इसकी वैल्यू माइनस सेवन है, माइनस है तो ब्रैकेट लगा लीजिए आप, ये प्लस तो इसका है और इस पूरे की वैल्यू माइनस में है तो माइनस हो गया, यहाँ पे एक्स, फिर माइनस ये है, इसकी वैल्यू खुद माइनस में है माइनस फोर्टीन, तो माइनस ब्रैकेट लगा लीजिए। इसको ओपन करिए, x cube minus two x square minus plus minus minus seven x minus minus plus fourteen. समझ में आया? यानी यही हमारा रिक्वायर्ड पॉलिनोमियल हो गया, यही हमारा आंसर हो गया। ठीक, आप इसके ऊपर ये भी लिख दीजिएगा, ये मत भूलिएगा, इफ करके, if alpha beta and gamma, this is beta and gamma are zeros of, किसके जीरोज हैं? Zeros ऑफ रिक्वायर्ड पॉलिनोमियल, यानी जो हमको चाहिए ये उसके जीरोज हैं, रिक्वायर्ड पॉलिनोमियल। क्लियर है ना? फिर से रिपीट कर रहा हूँ, इस क्वेश्चन में क्या करना था हमको, Cubic Polynomial बनाना था। दिया क्या गया था? Sum of zeros mean alpha plus beta plus gamma दिया था, और क्या दिया था? Sum of product of its zeros taken two at a time, यानी alpha beta beta gamma gamma alpha minus seven दिया था, और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस दिया गया था कितना, माइनस फोर्टीन। तो ये तीनों हमने लिख लिया और इस तीनों को उठा के इस फार्मूले में पुट कर दिया। सो सिंपल। इसका साइन आप कैसे याद करेंगे, प्लस माइनस प्लस माइनस, इस तरीके से ये आपका Cubic Polynomial नीचे ये आ गया, ये आपका Cubic Polynomial हो गया। ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ऊपर वाले फार्मूले पे। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग क्या लिखा है, verify that three minus two one are the zeros of cubic polynomial p x equal to x cube minus two x square minus five x plus six. बस आप यहाँ तक पहले पढ़िए, आगे छोड़िए। इसमें क्या कह रहा है, आपको ये दिखाना है कि थ्री थ्री माइनस टू और वन इसके क्या है, जीरोज हैं। तो ये मैं क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बता रहा था, उसमें बताया था, इसमें भी बता दे रहा हूँ। आपको क्या करना है, बारी बारी एक बार थ्री रखना है इसमें एक्स की जगह, एक बार माइनस टू रखना है, एक बार वन रखना है, बारी बारी तीन बार आप करेंगे, तीन बार इसमें वैल्यू रखेंगे। ठीक है, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले हम लोग क्या लिख लेते हैं, ये तीनों क्या है, इसके जीरोज है ना, क्लियर है, यानी ये तीनों बुक वाले ने दे दिया है कि इसके जीरोज हैं, ऐसा बोल रहा है, यानी चेक करिए कि है कि नहीं। तो सबसे पहले लिखेंगे given that, given that polynomial क्या दिया गया हमको, given that p x is equal to x cube minus two x square minus five x plus six. ठीक है, देखिए इसके बाद क्या करना है हमको, इसके बाद हमको करना है ये पॉलिनोमियल लिख लिया, अब बारी बारी रखते हैं, यानी थ्री रखेंगे एक बार, तो सबसे पहले थ्री लिख लीजिए, यहाँ लिखे पी थ्री, एक्स की जगह पे थ्री, पहला वाला ये चेक करना है कि जीरोज है या नहीं, तो यहाँ रख देंगे थ्री का क्यूब एक्स की जगह पे माइनस टू इंटू थ्री का square minus five into three plus six, three का क्यूब करिए, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री जा ट्वेंटी सेवन, माइनस थ्री का स्क्वायर थ्री थ्री जा नाइन टू जा एटीन, माइनस फाइव थ्री जा फिफ्टीन, ये इंटू है यहाँ बीच में, प्लस सिक्स। आप क्या करेंगे, बॉडमस रूल ऐड करिए, यानी पहले ऐड तब minus twenty seven plus six कितना आ जाएगा, थर्टी थ्री और ये एटीन और फिफ्टीन या थर्टी थ्री कितना आ गया, जीरो आ गया ना। और हमने बता रखा था अगर एक्स की वैल्यू रखने पर पूरे पॉलिनोमियल की वैल्यू जीरो हो जाए तो यानी ये थ्री इसका जीरोज है। अभी तो आपने पहला रखा, आप दूसरा तीसरा ऐसा रखिए, उसके बाद लास्ट में फाइनल में लिखिएगा, रखेंगे क्या है, फिर p माइनस टू, एक्स की जगह पे माइनस टू रख दिया आप, इस एक्स की जगह पे माइनस टू, यहाँ माइनस टू, यहाँ पे माइनस टू, यहाँ माइनस टू, यहाँ पे माइनस टू रखिए, माइनस टू का क्यूब माइनस टू, फिर माइनस टू का स्क्वायर, फिर minus five into minus two, फिर प्लस सिक्स। इसको ओपन करिए, माइनस टू का क्यूब करेंगे माइनस एट आएगा, ये माइनस टू का square four into minus two minus eight ये भी आ जाएगा, फिर प्लस माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, फाइव टू जा ten plus six minus eight minus eight minus sixteen plus sixteen, ये भी जीरो आ गया है ना, कट जाएगा जीरो आ जाएगा, यानी माइनस टू भी इसका जीरोज है। थर्ड वन चेक करते हैं, थर्ड क्या है, वन था ना, रखिए वन, यानी पी वन यहाँ पर रखते हैं, वन रख दीजिए, वन का cube minus two into one का square minus five into one plus six, यानी वन का क्यूब वन माइनस वन का square one into two two आ गया, माइनस फाइव वन जाए फाइव प्लस सिक्स, वन और सिक्स ये ऐड हो जाएगा सेवन, और टू और फाइव ऐड हो जाएगा seven, seven minus seven zero, यानी ये भी क्या आ गया, जीरो आ गया। लिखेंगे नीचे सो, नीचे लिख देंगे so three comma minus two comma one, ये वन है माइनस नहीं, ठीक है, वन आर क्या है, जीरोज ऑफ, जीरोज ऑफ किसके जीरोज हैं, zeros of P X, P X यानी वही पॉलिनोमियल, इसके जीरोज हैं। क्लियर हो गया ना, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ये जीरोज हो गया। अभी हमने क्या क्या कर दिया, अभी हमने यहाँ तक का क्वेश्चन सॉल्व कर दिया, यानी ये दिखा दिया कि हाँ थ्री माइनस टू और वन इस पॉलिनोमियल के जीरोज हैं, यहाँ तक का काम तमाम हो गया। उसके आगे देखते हैं, अब आगे बताना है verify the relation between its zeros and coefficient. Zeros और कोफिशिएंट के बीच में रिलेशन वेरीफाई करना है, जो कि हमने पीछे बताया क्या, alpha plus beta plus gamma बराबर minus B by A, alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha बराबर C by A, alpha into beta into gamma equal to minus D by A. यही है रिलेशन किसके किसके बीच में, जीरोज और कोफिशिएंट के बीच में। तो उसी को अब हम लोग सॉल्व करेंगे। तो नीचे हम लोग कैसे लिख लेते हैं, जब हमने ये जीरोस दिखा लिया तो नीचे लिख देंगे कि लेट कर लेते हैं, अल्फा हमारा क्या है, अल्फा थ्री है, बीटा क्या है, बीटा माइनस टू है, और गामा क्या है, वन है। ये हमारे क्या हो गए, जीरोज हो गए, ठीक है। अब हम लोग रिलेशन वेरीफाई करते हैं। पहला वाला, पहला रिलेशन क्या है, यहाँ लिखेंगे फॉर, हम बुक का नहीं बता रहे हैं, कॉमन सेंस ऐसा बताइए जो कि आपको समझ में आए, बुक का नकल नहीं मारिएगा। फॉर द रिलेशन, कौन सा रिलेशन, सबसे पहला, पहला रिलेशन क्या है, alpha plus beta plus gamma बराबर माइनस बी बाई ए, यही ना पढ़ा था आपने, कोई प्रॉब्लम तो नहीं होनी चाहिए। अल्फा, अब इसका एल एच एस सॉल्व करिए, इसका एल एच एस कितना है, alpha plus beta plus gamma, alpha के वैल्यू कितना मान लिया हमने, थ्री मान क्या लिया, ऊपर दिया ही था, प्लस बीटा की जगह क्या है माइनस टू, प्लस गामा की जगह वन, इसको ओपन करिए, three plus minus minus two plus one कितना आ जाएगा, three one four, four minus two यानी कि टू आया।
यानी इस रिलेशन का, देखिए ये पहला रिलेशन था alpha plus beta plus gamma बराबर माइनस बी बाई ए, जिसमें L H S alpha plus beta plus gamma कितना आ गया, टू आ गया एल एच एस। अब हम आर एच एस की बात करते हैं। आर एच एस अगर सॉल्व करते हैं आप तो बी देखिए, बी क्या है, बी ही ये जो लिखा है इसी को तो हमने बोला था ना, क्या है ये, कोफिशियंट ऑफ, किसका कोफिशियंट है, coefficient of x upon coefficient of, किसका कोफिशियंट है नीचे, ये ई है, coefficient of x cube, b जो था वो एक्स स्क्वायर कोफिशियंट था, याद है ना स्टैंडर्ड फॉर्म में। अब देखिए इसके आर एच एस को सॉल्व कर देते हैं, मान लीजिए आर एच एस हम यहाँ से लिख देते हैं, ये आर एच एस हमारा हो गया, यानी ये वाला पार्ट हम इसको अलग कर देते हैं। चलिए यहाँ से अलग हो गया, ये पार्ट अलग है, एल एच एस का पार्ट आपको इधर कर दिए, जगह नहीं है तो, तो मैं यहीं एडजस्ट कर रहा हूँ। एल एच एस का पार्ट ये है टू आया, आर एच एस के पार्ट में क्या लिख दिया है, माइनस बी बाई ए, ये रहा माइनस बी बाई ए, इसके आर एच एस में माइनस बी बाई ए जो कि माइनस, और बी क्या है, कोफिशियंट ऑफ एक्स स्क्वायर होता है, एक्स स्क्वायर का कोफिशियंट कितना है और एक्स क्यूब का कोफिशियंट कितना है। इस क्वेश्चन को देखिए, इसमें ध्यान से देखिए, इसमें क्या है, इसको स्टैंडर्ड फॉर्म से कंपेयर करिए, a x cube plus b x square plus c x plus d, compare आप कर लेंगे इससे। बी की जगह क्या है माइनस टू, बी की जगह है माइनस टू और ए की जगह है वन, इसी वैल्यू को यहाँ पे ले आके आप रख देंगे। कोफिशियंट ऑफ एक्स स्क्वायर कितना, माइनस ये तो फॉर्मूले में है और बी खुद माइनस टू है अपॉन वन, यानी कि ये भी आ गया माइनस माइनस प्लस टू आ जाएगा। चेक करिए आर एच एस भी टू और एल एच एस भी टू। बात समझ में आई? फिर से रिपीट कर रहा हूँ, एल एच एस अलग सॉल्व किया हूँ मैं यहाँ से यहाँ तक और आर एच एस को अलग सॉल्व किया हूँ, दोनों बराबर आ गया, इसलिए लिख देंगे so alpha plus beta plus gamma बराबर minus b by a is verified, यानी ये रिलेशन जो है ये वेरीफाइड हो गया, ठीक है ना। जगह नहीं था इसलिए मैंने यहीं एडजस्ट कर दिया, बाकी दो रिलेशन और मैं बगल में करके दिखा देता हूँ। ये पहला रिलेशन हो गया, तीन रिलेशन मैंने बताया था, ये पहला हो गया। दूसरा देखते हैं इधर बगल में, चलिए देखिएगा ध्यान से, थोड़ी सी हम लंबी सी लाइन खींच देते हैं ताकि आप समझ जाएं। ये ये रहा। अब देखिए यहाँ से हम दूसरा सॉल्व कर देते हैं। दूसरा रिलेशन क्या था आपका, दूसरा यहाँ फिर लिखेंगे ऐसे, बुक की तरह नहीं बता रहा हूँ मैं, याद रखिएगा, ये नहीं कि बुक में तो दोनों साथ साथ में कर देता है। लिखेंगे क्या, फॉर द रिलेशन, कौन सा रिलेशन है आपका, सेकंड वाला ना, यानी ये alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha बराबर सी बाई ए, ये याद है आपको। अब इसको सॉल्व करते हैं। अब चलिए देखिए इसके एल एच एस को लिख लीजिए, इसके एल एच एस को लिख लीजिए, alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha या अल्फा गामा कुछ भी। अब रखिए alpha beta beta gamma alpha gamma, यहाँ वैल्यू बताया गया था ना, अल्फा बीटा गामा क्या है, ये रहा अल्फा है आपका, ये बीटा है, ये गामा है, तो एक अल्फा देखिए थ्री लिखा है, बीटा माइनस टू है, गामा वन है, यही वैल्यू आप यहाँ पे रख दीजिए। कहाँ पे, यहाँ पे रखिए। अल्फा की जगह कितना है, अल्फा की जगह है थ्री, बीटा की जगह कितना है, बीटा की जगह है माइनस टू, फिर प्लस इस बीटा की जगह क्या लिखेंगे माइनस टू इंटू गामा की जगह वन, फिर इस आगे देखिए प्लस अल्फा की जगह पे वन, सॉरी थ्री है अल्फा की जगह, और गामा की जगह पे वन। इसको सॉल्व कर दीजिए, कितना आ जाएगा, थ्री टू जा सिक्स, माइनस सिक्स आया, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, minus two plus three, clear, minus eight plus three equal to minus five आ गया, कितना आ गया माइनस फाइव। ये इस रिलेशन के लिए ध्यान से देखिएगा, इस रिलेशन का एल एच एस आ गया माइनस फाइव। अब हम आर एच एस सॉल्व करते हैं, देखिएगा ध्यान से, आर एच एस सॉल्व करिए। आर एच एस है सी बाई ए और इसी सी बाई ए को लिख सकते हैं, क्या है सी, सी होता है कोफिशियंट ऑफ, किसका कोफिशियंट है ये, कोफिशियंट ऑफ एक्स, और नीचे क्या है ए तो हमेशा होता है वही coefficient of x cube, coefficient of x cube. चलते हैं हम लोग अपने इक्वेशन पे, चेक करिए जरा, तो एक्स का कोफिशियंट ऊपर दिख रहा है आपको, ये देखिए ध्यान से, एक्स का कोफिशियंट यहाँ पे क्या है माइनस फाइव, एक्स का कोफिशियंट है माइनस फाइव और एक्स क्यूब का कोफिशियंट है वन, तो एक्स के कोफिशियंट के जगह पे हम लिख देंगे माइनस फाइव और एक्स क्यूब के कोफिशियंट के वन, कितना आ जाएगा माइनस फाइव आ गया। चेक कर लीजिए, आर एच एस भी माइनस फाइव और एल एच एस भी माइनस फाइव, तो नीचे आप लिख देंगे so alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha equal to C by A, यानी ये जो रिलेशन है इज वेरीफाइड, यानी ये भी रिलेशन वेरीफाई हो गया। समझ में आ गया। सेम इसी तरीके से आप कौन सा रिलेशन दिखा लेंगे, ये वाला रिलेशन भी दिखा लेंगे, alpha into beta into gamma बराबर माइनस डी बाई ए। इस रिलेशन को भी क्या कर देंगे, दिखा करके बोल देंगे ये भी वेरीफाइड हो गया। ठीक है, alpha into beta into gamma बराबर minus D by A, problem नहीं होनी चाहिए, क्लियर है ना। अलग अलग करिएगा, एल एच एस अलग आर एच एस अलग, बुक में बराबर बराबर साथ में ही करता है, तो आप ऐसा मत करिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमने दो बता दिया, तीसरा आप कर लेंगे खुद से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है find a cubic polynomial whose zeros are, find a cubic polynomial whose zeros are minus two, minus three and minus one. अभी देखिए इसी टाइप को मैं पीछे एक क्वेश्चन बताया था, उसमें अलग अलग जीरोज नहीं दिया गया था, उसमें सम ऑफ जीरोज, फिर sum of product of its zeros, उसके बाद प्रोडक्ट ऑफ जीरोज दिया गया था, यानी alpha plus beta plus gamma, alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha and alpha beta gamma, तीनों की एक साथ वैल्यू दी गई थी। यहाँ क्या दिया गया है, अलग अलग है, ये अल्फा है, ये बीटा है, ये गामा है। लैंग्वेज थोड़ा पढ़ा करिए, Cubic Polynomial बताना जिसके जीरोज हैं ये, यानी अल्फा बीटा गामा है। तो लिख दीजिएगा let alpha beta gamma are क्या है ये, जीरोज ऑफ किसके polynomial, required polynomial, required polynomial के क्या हैं, जीरोज हैं, यानी जो हमको चाहिए रिक्वायर्ड पॉलिनोमियल के जीरोज हैं। Then हम क्या कर लेते हैं, अल्फा मान लेंगे माइनस टू मानना है क्या, फिर माइनस थ्री, फिर क्या है gamma equal to minus one हो गया ना, अल्फा बीटा गामा हो गया। अब इसी को आप रख लेंगे किसमें, अपने इक्वेशन में शो करके P x, P x equal to या required polynomial equal to x cube minus alpha plus beta plus gamma, बाहर एक्स स्क्वायर, फिर plus alpha beta, beta gamma और गामा अल्फा, और यहाँ बाहर हो जाएगा एक्स, फिर माइनस अल्फा बीटा गामा। यही ना बताया गया था। एक बार दोबारा रिपीट करता हूँ याद करने के लिए। आपका पहले प्लस होता है, फिर माइनस, फिर प्लस, फिर माइनस। इसी में, इसी में आपको यहाँ अल्फा बीटा गामा की अलग अलग वैल्यू रखनी है, जबकि इसके पीछे वाले क्वेश्चन में इस पूरे को हटा के हमने alpha plus beta plus gamma को हटा के टू रखा था, इसको हटा के माइनस सेवन रखा था और इसको हटा के माइनस फोर्टीन रखा था, ऐसा उसमें दिया था। इसमें ये अलग अलग दिया गया। तो रखिए इसकी वैल्यू और इसको सॉल्व कर लीजिए। एक्स क्यूब माइनस, ठीक है, कुछ देखिए अल्फा माइनस में है, ये भी माइनस में, ये भी माइनस में, तो करली ब्रैकेट लगा लीजिए, गलती नहीं हो जाएगा। अल्फा की जगह क्या है माइनस टू, फिर प्लस बीटा की जगह माइनस थ्री, फिर प्लस माइनस वन, इस तरीके से करली ब्रैकेट बंद, ये एक्स स्क्वायर ये वाला बाहर, प्लस इसमें भी करली ब्रैकेट लगा लीजिए माइनस टू, फिर ये minus three plus minus three minus one, ये तो आप कर ही सकते हैं, माइनस वन माइनस टू, ये क्या हो गया, यहाँ करली ब्रैकेट बंद और बाहर यहाँ पे एक्स भी है इन टू में, याद रखिएगा। दिख रहा है कि नहीं आपको? चलिए देखिए फिर से देख लीजिए। यहाँ पे हमने क्या कर दिया, ये सारी value alpha beta beta gamma gamma alpha into x ये है बाहर, फिर आगे माइनस अल्फा कितना है minus two into minus three into minus one, ये alpha into beta into gamma रख दिया। अब इसी को आप सॉल्व कर लेंगे, आपका सिंपली आंसर आ जाएगा, ये एक्स क्यूब हो जाएगा। इसको देखिए मैं डायरेक्ट सॉल्व कर देता हूँ, minus two minus three minus one, तीनों को ऐड करेंगे two three five one six, minus six आएगा, इस माइनस की वजह से प्लस सिक्स हो जाएगा, प्लस सिक्स एक्स स्क्वायर हो जाएगा। इसको सॉल्व करिए, देखिए माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, है ना, यानी करली ब्रैकेट के अंदर देखिए थ्री टू जा कितना हो जाएगा six plus minus three minus one हो जाएगा plus three minus one minus two हो जाएगा प्लस टू, बाहर हो जाएगा एक्स माइनस, यहाँ चेक करिए minus three sorry minus two minus three minus one minus minus plus plus minus minus, और ये माइनस होने की वजह से प्लस हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स आ गया, ठीक है। अब इसको भी ऐड कर देते हैं, ये जो हमने छोड़ रखा है, x cube plus six x square plus कितना आ जाएगा सिक्स थ्री नाइन और two eleven x plus six, यही हमारा रिक्वायर्ड आंसर है। समझ में आ गया? उम्मीद है अभी तक की वीडियो आपको सबको समझ में आ गई होगी, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई होगी, ठीक है। चलिए चलिए देखिए अब अगली टॉपिक क्या हमारी, डिवीजन एल्गोरिथम फॉर polynomials. यानी इसको आपने बहुत पहले पढ़ रखा है, डिवीजन एल्गोरिथम केवल नाम से पढ़ा था, बस इसमें पॉलिनोमियल आ गया तो इसको जोड़ दिया गया division algorithm for polynomial. If f x and g x are any two polynomials with g x does not equal to zero, then we can find polynomial q x and r x such that f x equal to g x into q x plus r x. यानी अगर एफ एक्स और जी एक्स ये दो पॉलिनोमियल है जिसमें एफ एक्स को डिवाइड करना है जी एक्स से, उस केस में दो पॉलिनोमियल क्यू एक्स और आर एक्स ऐसे होंगे कि इस रिलेशन को वेरीफाई कर रहे होंगे, यानी कि f x equal to g x into q x plus r x हो जाएगा, जहां आर एक्स की वैल्यू, ये जो रिमाइंडर बचेगा ये या तो जीरो होगा या तो इसकी degree degree of R x is less than degree of g x, यानी जिससे डिवाइड करेंगे उससे रिमाइंडर की डिग्री हमेशा कम होनी चाहिए, ठीक है। इसको आप सिंपली इस तरीके से भी समझ सकते हैं, जैसे ये है dividend equal to divisor into quotient plus remainder, आप इसको भी कॉन्सेप्ट बना सकते हैं, यही है ही, ठीक है। Dividend equal to divisor into quotient plus remainder, इस चीज़ को तो पढ़े ना बहुत पहले आप लोग, यही चीज़ है, बस पॉलिनोमियल का केस है तो यहाँ डिविडेंड भी कोई ना कोई एक पॉलिनोमियल होगा इसलिए एफ एक्स लिखा है, जिससे डिवाइड करेंगे वो भी एक पॉलिनोमियल होगा इसलिए इसको जी एक्स लिखा है, जो कोसेंट आएगा वो भी एक पॉलिनोमियल होगा इसलिए इसको क्यू एक्स लिखे हैं, और जो रिमाइंडर है वो भी एक पॉलिनोमियल आएगा इसलिए इसको आर एक्स लिखे हैं, सब एक्स एक्स में लिखा है। और जबकि अगर आप छोटे क्लास में होते तो इस तरीके से डिवाइड करते थे, जैसे ट्वेंटी फाइव को सिक्स से डिवाइड किए, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, वन रिमाइंडर। देखिए ये डिवाइजर भी नंबर है, डिविडेंड भी एक नंबर है, कोसेंट भी एक नंबर है और रिमाइंडर भी एक नंबर ही है। नंबर में हम करते हैं तो नंबर आता है। इस समय हम पॉलिनोमियल में डिवाइड करना सीख रहे हैं या करने जा रहे हैं, तो इसलिए सारा चीज़ पॉलिनोमियल में, डिविडेंड भी पॉलिनोमियल और डिवाइजर भी पॉलिनोमियल, कोसेंट भी पॉलिनोमियल और रिमाइंडर भी पॉलिनोमियल ही है, ठीक है। यहाँ इस कॉन्सेप्ट को समझिए, रिमाइंडर देखिए कितना रिमाइंडर वन आया ना, वन हमेशा डिवाइजर से छोटा है ना, चेक करिए सिक्स से तो छोटा ही है ये। वही चीज़ यहाँ मैं लिखने का प्रयास कर रहा हूँ। देखिए क्या है, आर एक्स हमेशा छोटा होगा किससे, जी एक्स से, जी एक्स यही है इस समय जिससे डिवाइड कर रहे हैं, और आर एक्स हमेशा रिमाइंडर होता है, तो डिग्री जो होती है आर एक्स की वो छोटी होती है जी एक्स से, या तो जीरो ही आ जाएगा। जीरो कब आ जाएगा, जैसे ये ट्वेंटी फोर होता है तो सिक्स फोर या ट्वेंटी फोर से कट के जीरो आ जाता है, तो रिमाइंडर या तो जीरो आ जाएगा या उसकी डिग्री किससे कम होगी, डिवाइजर से कम होगी। चलिए ये था हमारा डिवीजन एल्गोरिथम। आपको इसका स्टेटमेंट भी याद होना चाहिए, नहीं कि बस क्वेश्चन कर लिए तो कर लिए। चलिए अब इस पे बेस क्वेश्चन देखते हैं। एक क्वेश्चन क्या है हमारा, क्वेश्चन लिखा हुआ है साफ साफ आपको दिख रहा होगा। क्वेश्चन है डिवाइड, दिख रहा है ना, और ऊपर कर दे रहा हूँ मैं ताकि आपको दिखता रहे ऐसे इतने पे। चलिए divide five x cube minus thirteen x square plus twenty one x minus fourteen, यानी इस पॉलिनोमियल को डिवाइड करना है। अगर इसको डिवाइड करना है तो ये क्या होगा, ये हमारा डिविडेंड हो गया, और किससे करना है, by three minus two x plus x square, इससे करना है तो यानी ये हमारा डिवाइजर हो गया। उसके बाद हमें क्या मिलेगा, जब आप डिवाइड करेंगे तो आपको कोसेंट और रिमाइंडर खुद ढूंढना होगा। जैसे इसमें देखिए ना, ट्वेंटी फाइव को मैंने सिक्स से डिवाइड किया था ना, तो फोर हमें मिला था कोसेंट में और वन मिला था रिमाइंडर में। सेम वैसे ही आप इस पॉलिनोमियल को, जिसको हम एफ एक्स मानेंगे, एफ एक्स, इस पॉलिनोमियल को इस पॉलिनोमियल यानी जी एक्स से डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो इसको आप नीचे लिख लेंगे, लेट करके, लेट कर लिया, एफ एक्स इक्वल टू कितना, जिसको डिवाइड करना है, F five x cube minus thirteen x square plus twenty one x minus fourteen and g x, g x यानी जिससे डिवाइड करना है, ध्यान से देखिएगा, जी एक्स को जिग जैग तरीके से इन्होंने दे रखा है। तो सबसे पहले आप इसको अरेंज करिएगा किस तरीके से, एक्स के डिसेंडिंग ऑर्डर में, यानी एक्स के पावर के डिसेंडिंग ऑर्डर में। सबसे पहले एक्स स्क्वायर आप लिखेंगे, फिर माइनस टू एक्स लिखेंगे, फिर माइनस थ्री लिखेंगे। इस बात को भूलिएगा नहीं, स्पेशली मैं बता दे रहा हूँ, किसी किसी क्वेश्चन में आपको ऐसा मिलेगा टू माइनस एक्स कह देगा, जी एक्स की जगह ये लिखा रहेगा, तो आप इसको पहले अरेंज करिएगा, इसको लिखेंगे माइनस एक्स प्लस टू, ऐसे करके तब डिवाइड करिएगा, यानी ठीक है, दिखा कि नहीं, ये देखिए, यानी टू माइनस एक्स लिखा होगा तो आप इसको पहले माइनस एक्स प्लस टू कर लीजिएगा, या इस तरीके से लिखा मिल जाए थ्री माइनस फाइव एक्स, तो भी इसको सही करिएगा, पहले minus five x plus three, यानी एक्स की डिसेंडिंग ऑर्डर में, एक्स के घटते हुए क्रम में, पावर में, यहाँ वन है एक्स, यहाँ एक भी नहीं है, तो यानी एक फिर जीरो, इस तरीके से आप कम करेंगे, ठीक है। अब चलिए हम लोग, चलिए देखिए आप ये समझ गए ना, सबसे पहले इसको कैसे करेंगे, एक्स के डिसेंडिंग ऑर्डर में किए बिना आप डिवाइड नहीं करिएगा, नहीं गलत हो जाएगा, यानी x square minus two x minus three कर लिए, अब उसके बाद डिवाइड करना है। देखिए हमने लिख रखा है five x cube minus thirteen x square plus twenty one x minus fourteen, इसको डिवाइड करना है किससे, x square minus two x plus three से डिवाइड करना है। तो चलिए सबसे पहले किससे डिवाइड करेंगे, फाइव एक्स से मल्टीप्लाई कर दीजिए, किससे, फाइव एक्स से। फाइव एक्स का इंटू इसमें करेंगे तो कितना हो जाएगा, फाइव एक्स क्यूब हो जाएगा, क्लियर है, माइनस टेन एक्स स्क्वायर आ जाएगा, प्लस फिफ्टीन एक्स आ जाएगा। ये तो आप डिवाइड करना जानते हैं, क्लास एट में पढ़ रखा है, नाइन में भी पढ़ रखा है, इसलिए मैं इसको जल्दी जल्दी बता दे रहा हूँ। माइनस ये प्लस ये माइनस, ये दोनों कैंसिल हो जाएगा, ये कितना आएगा माइनस करने पे माइनस थ्री एक्स स्क्वायर आ जाएगा, ये माइनस करने पे कितना आएगा plus six x minus fourteen. उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे आप माइनस थ्री कर दीजिए, माइनस थ्री कर देंगे, माइनस प्लस माइनस हो जाएगा माइनस थ्री एक्स स्क्वायर, फिर प्लस सिक्स एक्स, फिर माइनस नाइन, ठीक है, इसको माइनस करेंगे प्लस ये माइनस ये प्लस, ये दोनों कैंसिल हो जाएगा, यहाँ कितना आ जाएगा माइनस में फाइव, क्लियर है ना। अब देखिए ध्यान से देखिएगा, इसमें हमको क्या क्या मिल गया। देखिए रिमाइंडर जो बचा, रिमाइंडर जो बचा इसकी डिग्री इससे कम है कि नहीं, क्लियर है ना। चलिए देखिए रिमाइंडर कितना है, माइनस फाइव है ना, इसकी डिग्री जो है इससे कम है या नहीं, हाँ कम है। क्यों, क्योंकि यहाँ एक्स की डिग्री कितनी है, टू है, और यहाँ तो एक्स है ही नहीं, अगर आप मानेंगे भी तो एक्स के पावर जीरो मानेंगे, तो यहाँ डिग्री है जीरो, यहाँ डिग्री है टू, तो इसका मतलब इसकी डिग्री इससे कम आ गई, यानी हमारा डिवाइड सही है। अब इसको अभी चेक कर लेते हैं कि सही है या गलत है। चलिए देखिए क्या करेंगे, हम लोग डिवीजन एल्गोरिथम को वेरीफाई करेंगे। क्या जानते हैं डिवीजन एल्गोरिथम में, डिविडेंड इक्वल टू पढ़ रखा है ना, यहाँ लिख लीजिएगा नाव करके डिविडेंड। चलिए देखिए यहाँ क्या लिखा है, dividend equal to divisor into quotient plus remainder. इसी को तो कहते हैं, हमने शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया dividend equal to divisor into quotient plus remainder. इसी को वेरीफाई करना है, एल एच एस और आर एच एस बराबर आएगा, तो हम इसका क्या कर लेते हैं, आर एच एस पार्ट ले लेते हैं वेरीफाई कराने के लिए। कौन सा, divisor into quotient plus remainder वाला पार्ट ले लेते हैं। डिवाइजर कितना था, आपने किससे डिवाइड किया, याद है ना आपको, देखिए ऊपर मैं दिखा दे रहा हूँ किससे आपने डिवाइड किया, ये रहा, यानी आपका ये जो कोशेंट है, जो क्यू एक्स है, सॉरी जो जी एक्स है, जी एक्स जिसे डिवाइड करेंगे उसको जी एक्स बोलते हैं। जी एक्स कितना x square minus two x plus three और रिमाइंडर जो है तो उसको आर एक्स बोलते हैं। आर एक्स कितना आ गया है, आर एक्स है माइनस फाइव और जो कोसेंट आया क्यू एक्स, क्यू एक्स देखिए ये लिखा हुआ है जो ऊपर आया है कोसेंट माइनस यानी five x minus three, five x minus three ये दिख रहा है, फाइव एक्स माइनस थ्री ये है क्या, फाइव एक्स माइनस थ्री ये हमारा क्या है कोसेंट है, माइनस फाइव रिमाइंडर है और जी एक्स हमारा ये क्या है डिवाइजर है। इसी तीनों को g x r x q x को यहाँ पे रखना है और सॉल्व कर देना है। देखिएगा ये जो आप इस तरीके से लिखें, अगर पॉलिनोमियल के केस में लिखेंगे तो यहाँ क्या लिखेंगे, एफ एक्स लिखेंगे इक्वल टू जी एक्स लिखेंगे इंटू क्यू एक्स लिखेंगे प्लस आर एक्स लिखेंगे, यही ना लिखेंगे। तो इसी के आर एच एस पार्ट की मैं बात कर रहा हूँ, यानी इसी के आर एच एस पार्ट की मैं बात कर रहा हूँ। जी एक्स ही डिवाइजर है, आर एक्स क्यू एक्स ही हमारा कोशेंट है और आर एक्स ही रिमाइंडर है। तो अब मैं डिवाइजर के जगह पे रख दे रहा हूँ क्या चीज़, ये जिससे आपने डिवाइड किया है। आप चाहे इसको न लिखें तो भी यहीं पे भी सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। डिवाइजर की जगह क्या हो जाएगा, x square minus two x. चलिए देखिए डिवाइजर क्या है, x square minus two x plus three, ये हमारा क्या हो गया डिवाइजर की जगह हो गया, इंटू कोशेंट कितना है फाइव एक्स माइनस थ्री, ये कोशेंट हो गया, प्लस रिमाइंडर कितना है माइनस फाइव। आपको बात समझ में आई। आप चाहें तो इस लाइन को ना भी लिखें, डायरेक्ट जी एक्स की जगह ये है, क्यू एक्स की जगह ये है और आर एक्स की जगह ये है, ठीक है। G x q x r x हमने रख दिया। इसको सॉल्व करके हमें एफ एक्स लाना है, इस पूरे को सॉल्व करके एफ एक्स लाना है, ठीक है ना। तो चलिए अब इंटू करते हैं हम इसका, एक्स स्क्वायर का इंटू करिए, फाइव एक्स में कितना हो जाएगा फाइव एक्स क्यूब, फिर एक्स स्क्वायर का इंटू माइनस थ्री में तो माइनस थ्री एक्स स्क्वायर, फिर माइनस टू एक्स का फाइव में होगा तो माइनस टेन एक्स स्क्वायर, फिर माइनस टू एक्स का माइनस थ्री में होगा तो प्लस सिक्स एक्स, फिर प्लस थ्री का इसमें होगा फाइव में तो कितना आ जाएगा प्लस फिफ्टीन एक्स, फिर प्लस थ्री का माइनस थ्री में होगा तो माइनस नाइन, फिर प्लस माइनस माइनस फाइव हो जाएगा। आप इसको अरेंज करिए, फाइव एक्स क्यूब हो जाएगा, minus three x square minus ten x square दोनों ऐड हो जाएगा तो कितना हो जाएगा माइनस थर्टीन एक्स स्क्वायर, फिर plus six x plus fifteen, देखिए plus six x plus fifteen x, इन दोनों को ऐड करेंगे कितना आ जाएगा प्लस में ट्वेंटी वन एक्स आ जाएगा, minus nine minus five minus fourteen हो जाएगा, ठीक है। अब अगर आप ध्यान से देखें यही जो है यही तो हमारा एफ एक्स था, यानी यही तो हमारा डिविडेंड था, समझ में आया। यानी हमने क्या किया, आर एच एस को लिया, इस डिवीजन एल्गोरिथम के आर एच एस को लिया और इसमें जी एक्स के लिए रख दिया, क्यू एक्स रख दिया, आर एस रख, रख दिया और इसको सॉल्व करते करते जो हमें डिटेल में आंसर ये जो मिला यहाँ पे, यही हमारा एफ एक्स है, यानी यही हमारा डिविडेंड है। तो R H S is equal to L H S आ गया ना। इसका मतलब लिखेंगे सो, सो क्या हो जाएगा dividend equal to, dividend equal to क्या था यहाँ पे divisor into quotient plus remainder is वेरीफाइड, यानी ये क्या हो गया, वेरीफाइड हो गया। या इसी को ऐसा लिख सकते हैं, division algorithm is verified, division algorithm is verified. Division algorithm दिख रहा है ना, डिवीजन एल्गोरिथम इज, यहीं पे लिख दीजिए इज वेरीफाइड, दोनों में लिख दीजिएगा, दोनों में से एक, यानी dividend equal to divisor plus into quotient plus remainder is verified या डिवीजन एल्गोरिथम इज वेरीफाइड। बात समझ में आ गई। अब एक बार फिर से देख लीजिए इसको क्या करना था। जिस तरीके से हमें ये क्वेश्चन दिया रहेगा, ये आपका क्वेश्चन होगा, आप इससे डिवाइड कर देंगे। आपका कैसे डिवाइड करेंगे, एक्स स्क्वायर को पहले लिखेंगे, फिर एक्स, फिर तब कांस्टेंट टर्म। फिर आपको डिवाइड करने के बाद आप यहाँ पे जी एक्स क्यू एक्स और आर एक्स निकाल के लिख देंगे। ये जी एक्स है जिससे डिवाइड किया, और ये आर एक्स है जो रिमाइंडर बचा, और ये क्यू एक्स है जो क्वोशेंट बचा। ये G X R X Q X हो गया। इसके बाद आप लिखेंगे dividend equal to divisor into quotient plus remainder, या इसी को ऐसा लिख सकते हैं F X equal to G X into Q X plus R X. ये क्या है, डिवाइजर, ये क्वोशेंट रिमाइंडर। इसी के आर एच एस पार्ट में जी एक्स के रख दिया मैंने, ये रहा, क्यू एक्स रख दिया, ये रहा, आर एक्स रख दिया, ये रहा। इसको सॉल्व करते गए, मल्टीप्लाई वगैरह करके ऐड आउट करते करते जो यहाँ पे आंसर है यही देखिए क्या है हमारा, यही हमारा एफ एक्स है। ऊपर क्वेश्चन आप चेक करिए, देखिए ये लिखा है ना five x cube minus thirteen x square plus twenty one x minus fourteen, यही क्या है हमारा एफ एक्स है। और एफ एक्स ही तो डिविडेंड था, इसका मतलब dividend equal to divisor into quotient plus remainder is verified या डिवीजन एल्गोरिथम इज वेरीफाइड। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आई होगी। आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा, जहाँ ना समझ में आए पॉज करके देखिएगा, और अगर फिर भी कोई दिक्कत होती है तो आप कमेंट कर सकते हैं, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिए। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।